Question No. 54 में क्या दिया है, और Mobile Phone is available for Rs. 79,860 by cash payment or by paying cash for of Rs. 60,000 as down payment in the remaining amount in 3 equal annual installment, if the shopkeeper charges interest at the rate of 10% per annum compounded annually, then the amount of each installment will be लगता है भाई, Apple का Mobile ले रहा है, तो देखिए, amount for installment, इंस्टॉल्मेंट कितने रुपे का लग रहा है, तो total था 7,9860, इसमें से 60,000 तो इसने दे ही दिया, बचा कितना, 19,860, तो जो installment के तुरू उसे pay करना है, वो 19,860 पे करना है, अच्छा, rate कितना है, 10%, rate 10% है, तो multiplying factor कितना हो जाएगा, 11 by 10, मतलब अगल principal 10 होता, तो amount कितना होता, 11, फर्स्ट इयर में क्या होगा, 10 रुपीज अगर उतने लिया होता, तो उसे 11 रुपीज देना पड़ेगा, सेकिंड में क्या हो जाएगा, अगर यह 100 लिया होता, तो इसको 121 देना पड़ेगा, थर्ड में अगर यह 1000 लिया होता, तो 1331 देना पड़ेगा, क्या में क्या मुलना है, कि जितना भी इंस्टॉल्मेंट है न सब सेम है, तो देखे, यह राइट हैं साइड वाला इंस्टॉल्मेंट हो पे कर रहा है, लेफ्ट हैं साइड वाले value के corresponding, तो यह 11 को 1331 बनाने के लिए, 121 से multiply करेंगे, इधर भी 121 से multiply करदीきます, PRES Самाइड से 121 देले विए 11 से multiply करेंगे, यह आजाएगा 1, 2, 1, 0 प्लस 1100 प्लस 1000 यहाँ पर 1 से हमेल टिक लेख रही है 1000 यह total values आ रहा है 3310 लेकिन question में क्या बुला है कि ना यह 3310 नहीं इन reality यह total 19860 है principle इसके corresponding उसे interest वगरा पे करना है तो एक का value कितना हो जाएगा 6 हो गया अगर एक का value 6 हो गया है तो 1331 का value कितना आ जाएगा इसको 1331 इंटो 6 से मल के प्लाई करते तो 86, 78, 89 7, 9, 8, 6 तो सही answer हो गया है option number 1 जो कि है 7, 9, 8, 6 उमीद है आपके समझ में आ गया होगा फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए question के साथ कोईँ करेंस है झाह झाले करेंस होगा है क्पले की कॱ zor